कॉंग्रेस के वरिश नेता और वर्तमान उत्राखन राजिसवा सांसत परदीप तमचा ने आनाइन टीवी से खास बात चीत की जोरान उन्होंने कॉंग्रेस नेता उदित राज की एवियम हैक वाले बयान पर कहा कि इस बारे में कोई जानकारी नहीं कॉंग्रेस की तरब से इवियम है कि कोई ऑफिशल जानकारी नहीं दी गई है जैसे जैसे परिणाम नजदीक आ रहे हैं अब बयान बाजी अभी शुरू हो चुकी है एक बयान बाजी कॉंग्रेस के वरिश नेता उदित राज ने भी कर दी है जिसमें मुझे लगता है कि हमें कॉंग्रेस के ही व सब्सक्राइब करना कोई कुछ भी होगा तो हम सब लोगों को अभी भी इंत्यार करना चाहिए इस बार वहां पर जो पोली की राउंस है वह भी आगे बढ़े है और यह लोगतंत्र में जंता का यू सवाल है जंता का फैसला वह अंतीम होता है लेकिन बात साफ है कि जो राजनिती मुदी सरकार के द्वारा की गई यह तो मुदी से पूछी का बीज़ेपी से जान सकते हैं अपने ही पार्टी के लोगों को कि सयोग पीश से कैसे चुड़ा मारा जाता है आज परिणाम की बात है बताईए और बिल्कुल स्पस्तोर पर बताईए कि EVM को रोना आखेर परिणाम के करीब है क्यों आता है लेकिन जिस तरह से बिहार के परेड़ा आ रहे हैं उसमें अभी कुछ नहीं कहा सकता सर कॉंग्रेस का उत्ता प्रदेश को लेकर क्या आप टिप्रिढ ना चाहेए क्यों कि अभी आपने का किसी सचेक नजर नहीं हäre। उत्तरप्रदेश के अंदर पिसले एक साल के अंदर जनता के सवालों को लेकर कि हमारी नेताराज ती पिंक गादी जी के नित्मत जिससे कॉंग्रेश को नया रूप मिला नई उर्जा मिली है और यह अभी तो उत्तरप्रदेश में फिलाल आप अभी वोट काटू पार्टी क की तोर पर नज़र आ रही है कॉंग्रेश का स्टेंड अभी उत्तरप्रदेश में इस तरीके से नहीं है जैसे समाजवादी अभी बिजेपी को टक कर दे रही है कामर बसंद केसर के साथ मैं भावना आर्लाइंटी वितिनली